ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ରିପବ୍ଲିକ ଭାରତର ଏଡିଟର ଅର୍ଣ୍ଣବ ଗୋସ୍ବାମୀଙ୍କୁ ଗିରଫ କରାଯାଇଛି, ତେବେ ଏନେଇ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ମୁଖପାତ୍ର, ବିଜେପିର ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ମୁଖପାତ୍ର ସମ୍ବିତ ପାତ୍ରଙ୍କ ପ୍ରେସମିଟ୍ ଉପରେ ନଜର ପକାଇବା।
है। जब भी मन के अंदर भ्रम होता है, याद करिए इस पूरे विश्व में सबसे बड़ा रणक्षेत्र कोई है, जहां सबसे बड़ा दुंदुभिनाद हुआ था, वो कुरुक्षेत्र है। कुरुक्षेत्र में अर्जुन के मन के अंदर संशय था कि मुझे लड़ना है या नहीं लड़ना है, तो कृष्ण ने उनके रथ को बीच में स्थापित करके कहा था कि देख, एक तरफ न्याय है और एक तरफ अन्याय है, लड़ना है और अन्याय को समाप्त करना है और न्याय और धर्म के साथ खड़ा होना है। आज मैं सबसे अपील करता हूं, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे वो आम नागरिक हो, चाहे वो संगठन हो, संस्था हो, एनजीओ हो, चाहे वो न्यूज चैनल हो, क्योंकि सभी न्यूज चैनल हमारे लिए बराबर हैं। सबसे यह अपील है कि रणक्षेत्र के मध्य में खड़े होकर ध्यान से देखें कि सत्य किस तरफ है। Being neutral is to be with truth. Being neutral does not mean to shun the truth and not show the truth. To stand with the truth is neutrality. So please, let's stand with the truth. बंधुगण, बहुत सारे उदाहरण हैं। ये हिटलर और मुसोलिनी की बात करते हैं, ये हमारे प्रधानमंत्री को गाली देते हैं। आए दिन प्रधानमंत्री के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उनको हिटलर शाह कहा जाता है। आज आप बताइए हिटलर शाही क्या है? घर से घसीट कर किसी व्यक्ति को ले जाना, उनकी पत्नी और उनके एक माइनर बच्चे के साथ जिस प्रकार का व्यवहार किया गया है वो व्यवहार करना, एक केस जो बंद हो गया है उस केस को पुनः खोल देना, यह कहां का लोकतंत्र है? कोविड चल रहा है, The pandemic is written large in the world populace. Across the globe, the pandemic is speaking for itself. Mankind is not only fighting, but fighting gravely against this pandemic. And during this pandemic, we have a government in Maharashtra which is arresting journalists, not of any particular channel, but across channels, those who have questioned the Maharashtra government on its fallacies in conducting itself during the COVID pandemic. जिन्होंने भी, जिस भी जर्नलिस्ट ने या जिस भी आम आदमी ने सवाल उठाया है कोविड को लेकर, उनके साथ जिस प्रकार का व्यवहार किया गया है महाराष्ट्र में, जिस प्रकार से कांग्रेस की सरकार ने, सोनिया सेना ने उसे गिरफ्तार किया है, यह धिक्कार योग्य है। और बंधुगण, मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा और एक डेट भी बताता हूं। वो डेट है 2019 का है, 13 मई 2019 एक आर्टिकल लिखा गया था।
क्योंकि आप कहेंगे हम केवल एक चैनल के लिए खड़े नहीं बंधुगण, यहाँ बैठा एक एक चैनल के साथ हम खड़े हैं। इसलिए मैं 13 मई 2019 में इंडियन एक्सप्रेस में एक आर्टिकल लिखा गया था निरुपमा सुब्रमण्यम द्वारा, और वो विषय था इंडियन एक्सप्रेस का ही, और आर्टिकल का हेडलाइन था राजीव गांधीज इनफेमस हॉलिडे। उसका हेडलाइन था What vindictive Rajiv Gandhi did after Indian Express covered the story of his INS Virat vacation. आपको याद है जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे और आईएनएस विराट के ऊपर फॉरेनर्स को लेकर वेकेशन पे निकल गए थे लक्षद्वीप के लिए, उस विषय में आप सभी के चैनल ने इसको दिखाया था। आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी इस विषय पर बताया था। मगर उस समय जब इंडियन एक्सप्रेस ने इस विषय को छापा था तो आप जानते हैं क्या किया गया था इंडियन एक्सप्रेस के साथ? इंडियन एक्सप्रेस के साथ वही किया गया था जो आज कुछ न्यूज चैनल के साथ किया जा रहा है। उस समय राजीव गांधी इस हद तक गए थे कि जुलाई 1988 में Rajiv Gandhi introduced a draconian bill, the defamation bill. Media के लिए डिफेमेशन बिल लाया गया था कि कोई भी प्रधानमंत्री के खिलाफ कुछ लिख नहीं सकता है। ये तो धन्य है। उस समय मीडिया यूनाइटेड थी। You are all united. You stood the ground. You fought against, you fought against valiantly against the suppression of media and you came out victorious. आप जीत के आए और वो बिल को राजीव गांधी को विड्रॉ करना पड़ा। मैं दो लाइन जो इंडियन एक्सप्रेस ने 2019 में लिखा था वो पढ़ के बताता हूँ कि किस प्रकार इंडियन एक्सप्रेस के ऊपर अन्याय किया गया था। एंड she राइट्स, निरुपमा जी लिखती है, For those of us present in the office that day, the manner in which hundreds of armed CRPF and Delhi police personnel took a position inside and outside the Delhi office of Indian Express seemed way out of the proportion for a tax evasion case. Indian Express के ऑफिस को घेर लिया गया था और इस प्रकार से आक्रमण किया गया था मानो इंडियन एक्सप्रेस का ऑफिस नहीं, ये गोयनका जी का ऑफिस नहीं। आज गोयनका जी के नाम पे अवार्ड मिलता है। हम सब देश के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री सम्मान के लिए खड़े होते हैं रामनाथ गोयनका जी के नाम पर। वो इतना बड़ा स्थान है, इतने बड़े पत्रकार जगत के इंडियन एक्सप्रेस के साथ राजीव गांधी ने क्या किया था, यह निरुपमा जी लिखती है कि रेड करा दिया था। असीम त्रिवेदी आपको याद होगा, एक कार्टूनिस्ट ने जब कार्टून बनाए थे अन्ना हजारे के समय, उसके साथ क्या हुआ यह बताने की आवश्यकता नहीं है। हजारों ऐसे उदाहरण हैं। Who brought the emergency into this country? आपातकाल को किसने जन्म दिया? आपातकाल के समय बिजली काट दी गई रात को। टाइम्स ऑफ इंडिया के यहाँ पत्रकार बैठे हैं, बहादुर शाह जफर रोड में उनका हेड ऑफिस है, अगर मुझे अच्छे से याद है तो। बिजली काट दी गई थी ताकि टाइम्स ऑफ इंडिया का हेडलाइंस न छप सके।
टाइम्स ऑफ इंडिया अपनी हेडलाइन न छप सके और वो उनकी प्रिंटिंग प्रेस बंद हो जाए। पंजाब केसरी आज हमारे बीच अश्विनी चोपड़ा जी नहीं है, हमारे सांसद रह चुके हैं। अश्विनी चोपड़ा जी ने मुझे बताया है, मेरे मित्र थे, मेरे बड़े भाई थे, उन्होंने मुझे बताया है किस प्रकार का इमरजेंसी के समय उनके साथ और उनके परिवार के साथ अत्याचार किया गया, किस प्रकार उन्होंने कॉलम्स खाली छोड़े थे, खाली छोड़े थे, बाध्य किया गया। किंतु फिर भी अश्विनी चोपड़ा जी ने कहा हमारे लोगों ने कलम उठाए और लिखा। एक एक पत्रकार जो यहां बैठा है, चाहे वो इंडिया टुडे हो, चाहे वो टाइम्स ऑफ इंडिया हो, चाहे वो पंजाब केसरी हो, चाहे वो नवभारत टाइम्स हो, चाहे वो भास्कर हो, चाहे वो जागरण हो, सभी ने आपातकाल के समय जो सहा है उसके लिए उनकी पत्रकारिता को सैल्यूट है। हजारों पत्रकार अरेस्ट हुए, हजारों लाखों भारतीय अरेस्ट हुए। I, I call upon the Indians, let not this kind of mafia Raj descend upon any state in India which is governed by the mafioso of Italy. ये जो माफियासो राज है, इटली, इटालियन में माफियासो कहते हैं, वहां से माफिया शब्द आया है। जिस भी राज्य में ये इटालियन सरकारें चल रही हैं, वहां पर इस प्रकार की गिरफ्तारी ना हो, घसीट करके किसी पत्रकार को बाहर ना निकाला जाए, इसके लिए हम लामबंद होकर खड़े हो, यही हमारी पुकार है। बंधुगण, अर्णब गोस्वामी जी के साथ आज जो हुआ है, ये पत्रकारिता के जगत के लिए एक काला दिन है। उनके माइनर बेटे के ऊपर अटैक करना, उनके घर में से उनको घसीट कर ले जाना, और वह भी एक ऐसे केस में जिसको 2018 में क्लोजर मिल गया था, the case which was closed in 2018। मैं आपसे सवाल पूछता हूं, अगर आज हम एकजुट नहीं होंगे तो कल बारी हमारी है। इसलिए हमें न्यूट्रलिटी के नाम पर युद्ध क्षेत्र के बीच में खड़े होकर देखना ही नहीं है, या युद्ध क्षेत्र के बीच में खड़े होकर न्याय धर्म की तरफ देखना है और अधर्म और अन्याय को त्यज देना है। इस विषय में आप सोचिए, हम सोचें, देशवासी सोचें। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आभार।